नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका Sach News नेटवर्क पे और मैं आपके साथ बोनी। दर्शकों, जम्मू कश्मीर ही नहीं बल्कि ऑल ओवर वर्ल्ड जो है होली वीक शुरू हो चुका है। जी हाँ, और Good Friday और ईस्टर बहुत नज़दीक है और इसी के चलते Sach News नेटवर्क की तरफ से एक इनिशिएटिव लिया जा रहा है, जिसके चलते Good Friday का महत्व क्या है और Good Friday को Good Friday क्यों कहा जाता है, इसके पीछे की कहानी क्या है और ईस्टर जो आने वाला है वो क्या है और लोगों के लिए ईस्टर कितना ख़ास है, क्योंकि ईस्टर और Good Friday से पहले ही हफ्तों पहले तैयारियां जो है वो शुरू हो जाती हैं। जी हाँ, इसी पर चर्चा करने के लिए फ़िलहाल हमारे साथ Prem Nagar Church के Main Priest Rev.Fr Kurekose जी हमारे साथ हैं। इनसे बातचीत करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे Good Friday महत्व क्या है Good Friday का और Good Friday को Good Friday क्यों कहा जाता है और ईस्टर क्रिश्चियन समुदाय के लिए कितना ज़रूरी है, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। फादर जी, बहुत बहुत शुभकामनाएं पहले तो आपको, और उसके बाद मैं चाहूँगा सबसे पहले आप बताएं कि Good Friday जो है उसका कितना महत्व है और Good Friday को ख़ास जो लोगों के अंदर एक सवाल रहता है कि Good Friday क्यों कहा जाता है। हालांकि क्रिश्चियन कम्युनिटी के कुछ लोगों को पता होता है, जानकारी होती है, लेकिन जब हम इसको सेलिब्रेट करते हैं बहुत सारे लोग इस चीज़ को सोचते हैं कि क्रिश्चियन कम्युनिटी Good Friday को गुड क्यों कहती है, आखिर उसके पीछे का कारण क्या है, मैं वो जानना चाहूँगा आपसे।
आज का दिन पूरा दुनिया भर में Good Friday मनाए जाते हैं। सभी लोग तो Good Friday एक्चुअली ये तो बड़ा बुरा दिन है। इंसानी के तौर पर हम सोचने से बहुत बड़ा बुरा दिन है, क्योंकि यीशु मसीह को इन्होंने इतना मारपीटा करके सूली पर चढ़ाया, लेकिन बाद में भी हम बोलते हैं इसका Good Friday, इसका मकसद मतलब यही है, मौत से यीशु मसीह का जीवन खत्म नहीं हो रहे, मौत के बाद तीसरा दिन जिंदा हो गया। ये मौत को जब तक सामना नहीं करेगा तो यीशु जी उठ नहीं सकते थे। यीशु जी उड़ने ना उड़ने से आज ये क्रिश्चियन कम्युनिटी दुनिया में नहीं रहना था। दूसरी बात है, हम सोचना चाहिए, यीशु मसीह को इतना दुख भोगना पड़ा, इतना कष्ट उठाना पड़ा, सूली पर जान देना पड़ा, ये क्यों हुआ? ये सब कुछ जानने के लिए यीशु मसीह का जन्म से लेकर हमको पता लेना पड़ेगा। परमेश्वर की एक योजना था। पूरा मानव जाति पाप में डूब रहे थे, डूबे हुए थे। अब परमेश्वर ने बहुत सारे नबी लोगों को पहले भेजा गया था, इनको समझाए बचाए, लेकिन कई लोगों को सुना, कई लोग नहीं से सुना। आखिरी में प्रभु ने सोचा यीशु मसीह खुद इंसान बनकर दुनिया पर आएंगे। इसका मकसद एक ही था, परमेश्वर इंसान बनकर दुनिया पर आकर लोगों के बीच में आकर रहकर इनको समझाए।
जी।
आखिरी में परमेश्वर की योजना ये भी था, परमेश्वर के बारे में सुनाने के बाद, समझाने के बाद मानव जाति को बलि चढ़ाने चढ़ाकर अपने आप को जीवन देना। आज के ज़माने भी हम देखते रहते हैं अलग अलग धर्म में कोई कुर्बानी करते हैं, कोई बकरा का होगा, कोई मुर्गी का होगा, कोई जानवर का होगा, लेकिन परमेश्वर की योजना यही था यीशु मसीह सूली पर कुर्बान करके ये पूरा मानव जाति को बचाए।
जी।
यहाँ पर एक और बात हम खास रूप से नोट करना है, एक ईसाई धर्म का एक त्योहार नहीं है, एक दिन नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह दुनिया में आए थे एक सिर्फ ईसाई कम्युनिटी को बचाने के लिए नहीं है, मानव जाति को। इसलिए तो मैं समझता हूँ पूरा मानव जाति मिलकर ये दिन मनाना चाहिए और ये भी जानना चाहिए यीशु मसीह हमारे लिए इतना दुख भोग कर अपना जान दे दिया तो हमारे जीवन में भी कुछ बदलाव तो होना चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
पाप से दूर रहना, बुराइयों से दूर रहना, भाईचारा का जिंदगी जीना, ये सब कुछ यीशु मसीह का तलीम में हम पूरी जिंदगी जो तलीम दे दिया उसी में हमेशा हम देखते रहते हैं।
जी, तो फादर जी, जी, तो फादर जी जैसे Good Friday कल ही है, तो उसको लेकर किस तरीके की तैयारियां जो है वो की जा रही हैं?
भगवत प्यार। ये इस बार भी हम Good Friday का दिन बड़ा धूमधाम से मनाते हैं, इसलिए मना रहे हैं क्योंकि यीशु मसीह हमारे लिए दुख भोग कर मरा, मरने से खत्म नहीं हो रहे, उसके बाद तीसरा दिन जिंदा हो गया। इसलिए एक तरफ से Good Friday इसलिए बोलते जा रहे हैं, Good Friday यीशु मर गया तो अच्छा हो गया, मौत से नहीं जी उठने से। मौत को जब तक सामना नहीं करेगा जी उठ नहीं सकते। इस बार हम Church की तरफ से काफ़ी योजना Good Friday के दिन रखा गया है। यीशु मसीह का, यीशु मसीह जब कलवरी के ऊपर जा रहे थे उसके कंधों पर बड़ा भारी सूली रखा गया था और सिपाही लोग उसको पिटाई पिटाई करके कलवरी के ऊपर लेकर गया, वहाँ पर सूली पर चढ़ाया। ये बात आम लोगों के मन में एक देने के लिए हम ये सीन को कल दिखाई देगा।
जी।
यीशु मसीह सूली उठाने का सीन होगा, सिपाही लोग यीशु मसीह को पिटाई करने का सीन होगा और कलवरी तक इसको लेकर जाने का। ये लोगों के मन में इसको जिंदा रखने के लिए यीशु मसीह करीब दो साल पहले, दो हज़ार साल पहले कितना कष्ट पाया हमारे लिए, हमें बचाने के लिए।
जी।
ये दोनों को सामने एक आ, दिखाना चाहते हैं। ये सभी बंदोबस्त हमने किया गया है। दोपहर को डेढ़ बजे से हम जुलूस से शुरू किया जाएगा। प्रार्थना रेसिडेंसी रोड से शीरी चौक से जुलूस निकलेगा।
जी।
सड़कों में हम प्रार्थना करते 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 करीब साढ़े तीन बजे Church में आ जाएगा। उसके बाद डेढ़ घंटा ढाई दो घंटे का प्रेयर है। उसके बाद आ, कल का ये Good Friday का प्रोग्राम समाप्त हो जाएगा।
जी, जी। तो हर साल हम Good Friday सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं, याद चीज़ों को करते हैं। इस बार का Good Friday ख़ास क्या है और क्या ख़ास मैसेज जो जम्मू कश्मीर की आवाम आपको देख रही है उनको आप देना चाहेंगे?
इस बार हम खास रूप से एक ही फोकस कर रहे हैं, यीशु मसीह ने हमारे लिए इतना दुख सहन किया, अपना जान तक दे दिया, आखिरी बूंद खून तक गिराए हमारे लिए। ऐसे है तो एक प्यार है, प्यार नहीं तो ये करना ही नहीं था, प्यार से कर दिया। जैसे यीशु अपने वचन में भी फरमाते हैं, जैसे मैंने तुमको प्यार किया तुम भी प्यार करो। यीशु नहीं चाहते हम सभी कुर्बानी करें, यीशु चाहते एक दूसरे को प्यार करना, एक दूसरे के सेवा में लगे रहना, भाईचारा कैसे नहीं जीते रहना। Good Friday के मुबारक मौके पर सिर्फ क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए नहीं, अब मैं सभी मानव जाति के लिए यही कहना चाहता हूँ, यीशु मसीह ने सबसे बड़ा एक महत्वपूर्ण एक बात हमें सिखाया, टॉलरेंस, सहन करना। दूसरों के लिए कुर्बानी करना तो अपना जान तक देने तैयार होना चाहिए। इससे तो हमारे धर्म के बीच में, भाईचारे, भाइयों के बीच में, अलग-अलग धर्म के बीच में भाईचारा का ज़िंदगी बनाने के लिए हम कोशिश करेंगे। यहाँ पर कोई जाति धर्म ये प्यार के लिए एक रुकावट ना होना चाहिए। हर एक इंसान को चाहिए प्यार, हर एक धर्म में भी प्यार के बारे में बताया गया है। इसलिए तो ये Good Friday मनाने के वक्त मैं आम लोगों के लिए, सबके लिए यही कहना चाहता हूँ, प्रभु ने हमारे लिए इतना बड़ा कुर्बानी किया तो ये कुर्बानी का मकसद यही था हमें बचाने के लिए। हम बच जाएंगे और एक दूसरे के साथ हम प्यार में लगे रहेंगे और हमारे जीवन एक सुसमाचार बनना, दूसरों के सामने, दुनिया के सामने एक अच्छा ज़िंदगी, एक भाईचारा का ज़िंदगी।
जी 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 जी, बहुत बहुत शुक्रिया फादर जी अपने कीमती समय के लिए, और एक बार फिर से Good Friday और ईस्टर की हार्दिक शुभकामनाएं आपको। और Sach News नेटवर्क की पूरी टीम की तरफ से जम्मू कश्मीर वासियों को Good Friday जो कि कल है और उसके बाद ईस्टर की भी हार्दिक शुभकामनाएं। और इस Good Friday को, ईस्टर को आप बड़ी धूमधाम से मनाएं और यीशु मसीह को आप याद करें। और ख़ास अगर बात करें जम्मू कश्मीर की एक खूबसूरती है, चाहे कोई भी किसी भी धर्म का कोई फेस्टिवल आता है तो सब मिलकर भाईचारे के साथ, बड़ी एकता के साथ जो है वो उसको सेलिब्रेट करते हैं। जैसे फादर जी ने भी कहा, Good Friday और ईस्टर जो है प्रेम का संदेश देता है कि हम सब आपस में मिलकर जो है प्रेम से और खुशी के साथ जो है वो रहें। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़ रहे हैं आप Sach News नेटवर्क के साथ। नमस्कार।